Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है nature of supplies interstate and intrastate. देखो, हम सभी को पता है कि हमारे इंडिया में जो जीएसटी लगता है वो ड्यूअल मॉडल पे लगता है। ड्यूअल जीएसटी लगता है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट भी जीएसटी लगाती है और स्टेट गवर्नमेंट भी जीएसटी लगाती है। हमें ये भी पता है कि अगर हमारी सप्लाई Inter-state होगी, यानी दो या दो से ज़्यादा स्टेट इन्वॉल्व होंगे, यानी एक ही स्टेट के अंदर बिजनेस नहीं हो रहा है, आप अपने स्टेट से बाहर जा रहे हो, तो उस केस में तो IGST लगेगा जो कि आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी। और अगर आप Intra-state सेल करोगे, यानी विद इन द स्टेट करोगे, तो उस केस में CGST plus SGST लगेगा। सीजीएसटी आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी और एसजीएसटी आपकी स्टेट गवर्नमेंट लगाएगी। इसका मतलब क्या हुआ कि Intra-state ट्रांजैक्शन हो तो स्टेट गवर्नमेंट भी टैक्स लगा रही है और सेंटर भी, और Inter-state है तो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट लगा रही है। तो अगर क्या है, टैक्स लगाने वाली अथॉरिटीज़ बदल जाती हैं, टैक्स का सिस्टम पूरा बदल जाता है, तो इसका मतलब Inter-state है ट्रांजैक्शन या Intra-state है, ये तो इम्पोर्टेंट चीज़ हो गई। अगर आपको यही नहीं पता होगा कि आपकी ट्रांजैक्शन Inter-state है या Intra-state है, तो किस अकॉर्डिंग आप डिसाइड करोगे कि आपको CGST plus SGST लगाना है या IGST लगाना है। इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि हम डिफ्रेंशिएट करें कि कौन सी ट्रांजैक्शन Inter-state मानी जाएगी और कौन सी Intra-state मानी जाएगी। इस वीडियो में हम यही बात कर रहे हैं इस चैप्टर में कि कैसे डेटर्मिनेशन होगा Nature of supply का, यानी आपकी सप्लाई कैसी है, इस बात को आप कैसे डिसाइड करोगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Inter-state सप्लाईज की, कि कौन सी सप्लाई आपकी Inter-state मानी जाएंगी जो कि प्रेस्क्राइब हैं आपके सेक्शन नंबर सेवन में। देन हम बात करेंगे Intra-state सप्लाई की, यानी जो विद इन द स्टेट वाली सप्लाई है जो कि प्रेस्क्राइब है आपके सेक्शन एट में। एंड लास्टली हम बात करेंगे सप्लाई इन territorial Waters की, यानी जो पानी के बीच में कहीं पर सप्लाई हो रही है उसके रिगार्डिंग आप कैसे डिसाइड करोगे नेचर सप्लाई का, उसकी बात करेंगे जो कि प्रेस्क्राइब है section number nine. One by one ही बात करेंगे। सबसे पहले हम Inter-state ट्रांजैक्शन को डिस्कस करने जा रहे हैं कि कौन-कौन सी सप्लाई जो है वो आपकी Inter-state मानी जाएंगी।
Inter state transaction को समझने के लिए कि कौन कौन सी ट्रांजैक्शन Inter-state मानी जाएंगी, इसको हम फाइव हेड्स के अंदर डिस्कस करेंगे। पहले बात करेंगे Inter-state supply of goods की, कि कौन सी गुड्स की सप्लाई Inter-state मानी जाएगी, जो है आपकी सेक्शन सेवन सबसेक्शन वन में। फिर हम बात करेंगे Inter-state supply of imported goods, कि आपने जो गुड बाहर से मंगवाई हैं वो कब तक जो है Inter-state मानी जाएंगी, यानी कब तक उनका, देखो एक बार इंडिया में आ गई उसके बाद वो फर्दर सेल होंगी, फिर फर्दर होंगी, कब तक आप उन्हें मानोगे कि इंपोर्ट की हुई आइटम जो है Inter-state में आ रही है। फिर हम बात करेंगे Inter-state supply of services की, कि कौन सी सब सर्विसेज की सप्लाई आपकी Inter-state मानी जाएगी। देन हम बात करेंगे Inter state supply of imported services, कि आपने कोई सर्विस इंपोर्ट की है वो कब Inter-state मानी जाएगी। एंड लास्टली हम बात, बात करेंगे अदर केसेस की, इनके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो आपकी Inter-state मानी जाती हैं, उनको डिस्कस करेंगे। सेक्शन मैं साथ के साथ लिख रही हूँ सब चीज़ों के। सबसे पहला है Inter state supply of goods की कौन सी गुड्स की सप्लाई जो है Inter-state मानी जाएगी। तो देखो जो आपका सेक्शन सेवन का सब सेक्शन वन है वो क्या कहता है, कोई भी सप्लाई गुड्स की अगर वो क्या हो रही है, दो डिफरेंट स्टेट्स के बीच में हो रही है, दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरी के बीच में हो रही है, या फिर दोनों में से एक स्टेट या एक यूनियन टेरिटरी है। देखो हम जो ये बात कर रहे हैं कि दो स्टेट में या दो यूनियन टेरिटरी में, वो हम क्या बात कर रहे हैं, एक तो होता है आपकी लोकेशन ऑफ सप्लायर, यानी जो सप्लाई कर रहा है उसकी लोकेशन, और दूसरी होती है आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई, यानी जहाँ पर वो सप्लाई करेगा, जहाँ पर वो पहुँचा रहा है, रिसिप्टेंट जहाँ पर है उसकी बात। तो हम ये बात कर रहे हैं अगर जो है लोकेशन ऑफ सप्लायर और प्लेस ऑफ सप्लाई क्या है, दो डिफरेंट स्टेट में है, यानी लोकेशन ऑफ सप्लाई एक सप्लायर एक अलग स्टेट में है और प्लेस ऑफ सप्लाई आपकी दूसरी स्टेट में है, यानी दो स्टेट इन्वॉल्व हैं, या फिर दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरीज में है, यानी एक मान लो दिल्ली में है, एक पुडुचेरी में है, यानी दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरी इन्वॉल्व हैं, या फिर एक इनमें से स्टेट में है और दूसरी आपकी यूनियन टेरिटरी में है, यानी मान लो एक हरियाणा में है और एक पुडुचेरी में है या फिर दमन एंड दीव में है, कहीं पर भी है, किसी भी यूनियन टेरिटरी में है, तो इसका मतलब क्या है, लोकेशन ऑफ सप्लायर और Place of Supply दो डिफरेंट स्टेट में है, यूनियन टेरिटरी में, यानी अलग-अलग जगह पे है, तो उस केस में माना जाएगा कि जो सप्लाई हो रही है गुड्स की वो क्या है, Inter-state है। दूसरी बात आई interstate supply of imported goods. देखो एक बार तो जो आपने कहीं बाहर से सामान मंगवाया वो तो आपका देखो है ही Inter-state, इंपोर्ट तो ऑलवेज Inter-state होता है, लेकिन अब वो बार बार आगे आगे बेचा जाएगा तो वो कब तक आप मानोगे कि वो Inter-state ही रहेगा। तो देखो जब तक कोई Imported goods कस्टम फ्रंटियर में रहती है, हमने लास्ट चैप्टर में integrated goods and service tax में बात की थी, कस्टम फ्रंटियर का मतलब है वो एरिया जो कस्टम के अंदर आता है, यानी जहाँ पर कस्टम ड्यूटी लगती है। तो जब तक एक गुड्स जो है कस्टम एरिया के अंदर बिकती रहेगी तब तक वो Inter-state ही मानी जाएगी, चाहे उसको कितनी ही बार क्यों ना बेचा गया हो, कितनी बार ही उसकी सप्लाई क्यों ना हुई हो, कितनी बार ही उसने हैंड चेंज क्यों ना किए हों, जब तक वो कस्टम फ्रंटियर में रहेगी तब तक वो क्या मानी जाएगी, Inter-state ही मानी जाएगी। यानी Imported की हुई गुड्स जब तक कस्टम फ्रंटियर में रहेगी तब तक वो Inter-state ही मानी जाएगी। तीसरा है interstate supply of services. कोई भी सप्लाई जो है Inter-state तब मानी जाएगी अगर जो है location of supplier and place of supply क्या है, दो डिफरेंट स्टेट में है, यूनियन टेरिटरी में है, या एक स्टेट और दूसरी यूनियन टेरिटरी में। जो आपकी गुड्स के ऊपर था एज इट इज सेम है कि अगर लोकेशन ऑफ सप्लायर और Place of Supply दो डिफरेंट स्टेट में है, यानी एक अलग स्टेट में है दूसरी चीज़ दूसरे स्टेट में है, या दो यूनियन टेरिटरी में है, या दोनों में से एक किसी स्टेट में है और दूसरी यूनियन टेरिटरी में है, तो माना जाएगा कि जो सप्लाई हो रही है सर्विसेज की वो Inter-state है। फोर्थ है interstate supply of imported services. तो देखो कोई भी सर्विस जो है इंपोर्ट की जाती है अगर इंडिया की टेरिटरी में तो वो ऑलवेज Inter-state ही मानी जाती है। गुड्स के केस में हमने बोला था जब तक वो कस्टम फ्रंटियर में रहेगी, बट सर्विस तो देखो आप ऐसे हैंड चेंज थोड़ी ना कर सकते हो। आपने कोई सर्विस ली है वो तो आपके पास आ गई तो आपके आपने ले ली, वो यूज़ कर लिया, अब उसको आप आगे कैसे सप्लाई करोगे, तो वो तो एक बार ही आएगी। और जो एक बार आया है बाहर से इंपोर्ट हुआ है वो तो ऑलवेज Inter-state ही होता है। तो जो Imported services हैं वो ऑलवेज क्या होती हैं, Inter-state होती हैं। फिर बात आई अदर केसेस की, तो जो आपका के अदर केसेस हैं यानी कुछ और ट्रांजैक्शन भी हैं जो क्या है मानी जाती हैं कि वो क्या हैं, Inter-state हैं। वो क्या, सबसे पहली एक्सपोर्ट, कि जब भी आप क्या करोगे एक्सपोर्ट करोगे कोई भी गुड्स सर्विसेज या उनका कॉम्बिनेशन, तो वो Inter-state मानी जाएगी। वैसे तो देखो कि हम बोलते हैं कि अगर एक्सपोर्ट क्या है ज़ीरो रेटेड सप्लाई है, यानी उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता, बट सप्लाई तो है, तो एक्सपोर्ट कर रहे हो यानी सप्लायर इंडिया में है और Place of Supply आपकी बाहर है, supplier India में है, place of supply out of India है, यानी एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो वो भी Inter-state supply मानी जाती है। दूसरा, सप्लाई टू और by a special economic zone developer और यूनिट। अगर कोई सप्लाई जो है किसी स्पेशल इकोनॉमिक जोन के डेवलपर को या उसकी यूनिट को हो रही है, या कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन यूनिट किसी को कर रही है, दोनों ही केस में वो ट्रांजैक्शन Inter-state मानी जाती है। एंड थर्डली, वो सारी सप्लाई जो, जो अभी तक हमने बात नहीं की, जो अभी तक हमने बात नहीं की और वो क्या है, Intra-state नहीं है। दोबारा बोल रही हूँ, अगर कोई ट्रांजैक्शन जो है Intra-state नहीं है तो वो क्या मानी जाएगी, Inter-state मानी जाएगी। यानी इनसे अलग भी कोई ट्रांजैक्शन अगर वो Intra-state नहीं है, देखो या तो ट्रांजैक्शन Intra-state होगी या Inter-state होगी, तो वो सारी ट्रांजैक्शन जो Intra-state नहीं है लेकिन अब तक हमने डिस्कस नहीं की हैं, वो भी आपकी Inter-state ही मानी जाएंगी। यानी Interstate supply of goods मानी जाएंगी जब क्या है, लोकेशन ऑफ supplier और place of supply दो डिफरेंट स्टेट में है, यूनियन टेरिटरी में है, या एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी में है। Imported goods तब तक मानी जाएंगी Inter-state जब तक वो कस्टम फ्रंटियर में है। services के केस में सेम गुड्स वाला एप्लीकेबल होगा, यानी लोकेशन ऑफ supplier और place of supply अगर अलग अलग जगह पे है तो माना जाएगा कि Inter-state है। Imported services always Inter-state होती हैं। और अगर क्या है आप एक्सपोर्ट कर रहे हो या कोई सप्लाई, किसी सप्लाई में special economic zone developer involve है, या फिर वो कोई भी ऐसी सप्लाई जो Intra-state नहीं है, वो क्या मानी जाएगी, Inter-state मानी जाएगी। फिर हमारी बात आई, ये तो थी आपकी Inter-state supply कौन कौन सी मानी जाएगी। अब हम बात करेंगे कि Intra-state supply कौन कौन सी मानी जाती हैं। अभी हमने इस section 7 को डिस्कस किया, अब हम इस section 8 पे आ रहे हैं कि कौन कौन सी सप्लाई Intra-state होंगी। तो देखो यहाँ पर हम दो पार्ट्स में डिस्कस करेंगे, पहले inter, intra-state supply of goods की एंड then services की। पहले गुड्स की बात कर लेते हैं। तो Intra-state supply of goods कौन सी मानी जाएगी, वो सारी सप्लाई जहाँ पर आपकी, रुको एक second, intra-state supply of goods, वो सारी सप्लाईज जहाँ पर location of supplier and place of supply, जो हम इतनी देर से बोल रहे थे। देखो Inter-state के केस में लोकेशन ऑफ supplier और place of supply क्या थी, दो डिफरेंट स्टेट, दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरी, या फिर एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी में था, तो हमने बोला था Inter-state होगा। इसके बिल्कुल अपोजिट अगर क्या है location of supplier and place of supply एक ही स्टेट में है दोनों, या फिर एक ही यूनियन टेरिटरी में है, यानी place of supplier place of supply and location of supplier same state में या सेम यूनियन टेरिटरी में है तो माना जाएगा कि जो ट्रांजैक्शन है वो क्या है, Intra-state है। यानी कोई भी गुड्स की सप्लाई जहाँ पर location of supplier and place of supply जो है एक ही स्टेट या एक ही यूनियन टेरिटरी में है, वो ट्रांजैक्शन Intra-state मानी जाती है। एक्सेप्ट, कुछ एक्सेप्शंस हैं, कौन कौन सी? एक जहाँ पर special economic zone developer include होंगे, क्योंकि हमने अभी बोला था कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन डेवलपर अगर किसी भी ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, चाहे वो एज अ सप्लायर हो चाहे रिसिपिएंट, तो वहाँ पर वो क्या होती है, Inter-state होती है। और जो ट्रांजैक्शन Inter-state हो गई वो इंट्रा तो हो नहीं सकती, यानी special economic zone developer include होंगे तो चाहे स्टेट सेम ही क्यों ना हो, यूनियन टेरिटरी सेम ही क्यों ना हो, वो ट्रांजैक्शन इंटर ही रहेगी, इंट्रा नहीं बन सकती। दूसरा, Imported goods till they cross custom frontier. देखो मैंने बोला था कस्टम फ्रंटियर में जब तक क्या है कोई सप्लाई रहेगी वो Inter-state ही रहेगी, चाहे वो कितनी ही बार एक दूसरे को सप्लाई क्यों ना की जाए। यानी मान लो कि क्या है कस्टम फ्रंटियर में से मैंने बोल दिया कि कस्टम फ्रंटियर में आपका गुजरात आ गया, ठीक है। अब गुजरात में अगर वो जो सामान है एक ने ए ने बी को बेच दिया, बी ने सी को बेच दिया, चाहे वो गुजरात के अंदर ही क्यों ना सप्लाई हो रहा हो, क्योंकि वो कस्टम फ्रंटियर के अंदर हैं तो वो Inter-state रहती हैं। जब तक इन कस्टम फ्रंटियर के अंदर हैं कितनी ही बार सप्लाई क्यों ना हो वो Inter-state रहती हैं। तो जो चीज़ Inter-state हो गई वो इंट्रा नहीं हो सकती, यानी जब तक कोई भी सप्लाई है गुड्स की वो कस्टम फ्रंटियर के अंदर है, चाहे वो विद इन द स्टेट क्यों ना सप्लाई हो रही हो, वो आपकी Inter-state रहेगी, इंट्रा नहीं बनेगी। And thirdly, supply made to a tourist, जब भी किसी बाहर से आए हुए टूरिस्ट को कोई सप्लाई की जाती है तो वो भी आपकी ऑलवेज Inter-state मानी जाती है, Intra-state नहीं होगी। यानी जब भी लोकेशन ऑफ सप्लायर और place of supply within the state या with in the union territory होगी वो intra state supply of goods मानी जाएगी, एक्सेप्ट दीज थ्री। जब special economic zone developer include हो, जब कस्टम फ्रंटियर के अंदर हो या फिर किसी टूरिस्ट को सप्लाई हो रही हो तो वो आपकी Inter-state मानी जाती है, इंट्रा में नहीं आती। दूसरी बात आती है intra state supply of services. जो आपकी inter state sorry intra state supply of goods थी वो स्पेसिफाई थी सेक्शन 8 के सबसेक्शन 1 में, क्योंकि आपका सेक्शन 8 Intra-state से इंक्लूड से रिलेटेड है और services से रिलेटेड आपकी बात बताई गई है सेक्शन 8 सबसेक्शन 2 में। ये क्या बोलता है, सप्लाई ऑफ services, कोई भी सप्लाई ऑफ services तब Intra-state मानी जाएगी जब जो है location of supplier and place of supply एक ही स्टेट में है या एक ही यूनियन टेरिटरी में है। जैसे आपका यहाँ पर था गुड्स के केस में, ठीक वैसे ही जब location of supplier and place of supply same state या सेम यूनियन टेरिटरी में है तो मानी जाएगी कि जो सप्लाई हो रही है services की वो Intra-state है, एक्सेप्ट जहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन डेवलपर या यूनिट इन्वॉल्व हैं, अगर वो इन्वॉल्व होंगे तो वो इंटर स्टेट होगी, इंट्रा नहीं होगी। अदरवाइज सारी सप्लाई ऑफ सर्विसेज जो कि क्या है सेम स्टेट या सेम यूनियन टेरिटरी में हो रही हैं, वो मानी जाएंगी कि वो इंट्रा स्टेट है। देखो इंटर स्टेट हो गया, इंट्रा हो गया, अब रह गई हमारी सप्लाई इन टेरिटोरियल वाटर की। कौन सी सप्लाई जो सब आपकी टेरिटोरियल वाटर में सप्लाई हो रही है वो क्या मानी जाएगी, सप्लाईज इन टेरिटोरियल वाटर। तो देखो कि कोई भी सप्लाई इंटर स्टेट है या इंट्रा स्टेट है, वो हमने बोला दो ही चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है, एक लोकेशन सप्लायर की और दूसरी प्लेस सप्लाई की। तो टेरिटोरियल वाटर में भी यही कंसेप्ट इन्वॉल्व होगी। बात आती है कि अब क्या है, जो अगर पानी के बीच में आप टेरिटोरियल वाटर में किसी फॉरेन सी में मतलब कर रहे हो सप्लाई, तो उसके लिए लोकेशन सप्लायर की क्या मानी जाए और प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानी जाए। तो देखो जो बात होगी लोकेशन ऑफ सप्लायर की, वो क्या होगी कि अगर क्या है लोकेशन ऑफ सप्लायर किसी टेरिटोरियल वाटर में है तो ऐसे में जो सप्लायर की लोकेशन है वो मानी जाएगी जो कि कोस्टल स्टेट होगा, यानी उस पानी से जहाँ पर सप्लाई हो रही है उससे सबसे नियर बाय जो कोस्टल स्टेट होगा, यानी पानी से सटा हुई जगह होगी, जो भी टेरिटरी होगी, नियरेस्ट पॉइंट होगा, उसी को मान लिया जाएगा लोकेशन ऑफ सप्लायर। यानी जहाँ पर पानी में टेरिटोरियल वाटर में सप्लाई हो रही है वहाँ से सबसे नज़दीक नियरेस्ट पॉइंट जो होगा किसी कोस्टल स्टेट या यूनियन टेरिटरी का, उसी को मान लिया जाएगा location of supply. Same rule place of supply पे अप्लाई होगा कि जहाँ पर जो प्लेस ऑफ सप्लाई है टेरिटोरियल वाटर में है, तो ऐसे में जो भी नियरेस्ट पॉइंट होगा बेस लाइन का किसी नज़दीकी कोस्टल स्टेट या यूनियन टेरिटरी का, यानी जहाँ पर जो भी उससे सबसे नियर जगह होगी जहाँ जो टेरिटोरियल टैक्से टैक्सेबल टेरिटरी के अंदर आती है, उसी को मान लोगे प्लेस ऑफ सप्लाई। फिर जो लोकेशन ऑफ सप्लायर डिसाइड होगी और जो प्लेस ऑफ सप्लाई होगी उनके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे कि वो इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है कि जो भी उनके सबसे पास वाली जगह होगी, यूनियन टेरिटरी हो या स्टेट हो, जो कि आपकी टैक्सेबल टेरिटरी में आती होगी, उसी को आप मान लोगे प्लेस ऑफ सप्लायर या फिर place of supply. I hope समझ में आया होगा कि कैसे डिसाइड होगा कि कोई भी ट्रांजैक्शन इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है, और या फिर अगर वो टेरिटोरियल वाटर में है तो उनके रिगार्डिंग लोकेशन कैसे डिसाइड होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.